हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्मार्ट नौकरी चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Special ट्रेनों के बारे में, कौन-कौन से राज्य में कौन-कौन सी Special ट्रेन चलाई जा रही है। जी हाँ, तमाम रूटों के बारे में बताएंगे इस वीडियो के अंदर, तो आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। मैंने अपने लास्ट वीडियो में जी हाँ दोस्तों आपको बताया था कैसे आपको चेक करना है कि आपके शहर और आपके राज्य में कौन-कौन सी Special ट्रेन चलाई जाती है। तो आज के इस वीडियो में आपको लिस्ट बताने वाला हूँ, जस्ट बिकॉज कि काफ़ी लोगों ने कमेंट किया कि सर आप लिस्ट बताइए, क्योंकि काफ़ी लोगों के घर पे इंटरनेट नहीं है, काफ़ी लोगों के पास सुविधा नहीं है, तो काफ़ी ऐसे लोग भी हैं। तो इसलिए दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको पूरी लिस्ट बताने वाला हूँ। तो पहली ट्रेन आपकी देख लीजिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पर सोलापुर विजयपुरा Special. ये ट्रेन आपकी सोलापुर जंक्शन से विजयपुरा के बीच चलाई जाती है, अप एंड डाउन दोनों साइड से। जी हाँ दोस्तों, इस ट्रेन का नंबर है zero one three zero one. तो जिनको भी इस रूट पे सफ़र करना हो, जो भी प्रवासी मजदूर भाई बहन हैं या पर्यटक हैं या विद्यार्थी हैं, तमाम यात्रीगण वो इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं अगर आपको इस रूट पे सफ़र करना है तो। अगली ट्रेन चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली ट्रेन है आपकी राजस्थान संपर्क क्रांति Special. जी हाँ दोस्तों, तो ये ट्रेन आपकी चलाई जाती है दिल्ली सराय रोहिला से जोधपुर जंक्शन के लिए। ट्रेन का नंबर है zero two four six three Rajasthan Sampark Kranti express. ये जो है Special ट्रेन है और ये दोनों साइड से है, यानी कि आप दिल्ली सराय रोहिला से जोधपुर जा सकते हैं और जोधपुर से आप दिल्ली के लिए वापस आ सकते हैं। और या फिर इसके बीच में भी अगर आपको कहीं सफ़र करना हो, जैसे किसी भी स्टॉपेज के बीच वाले, तो भी आप जो है बुकिंग करवा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये स्टेशन जो है नहीं रुकती, तमाम स्टॉपेज जो भी इसके दिए हैं वो सभी स्टेशनों पर आप रुकी जाती हैं। तो ये ट्रेन से भी जिनको भी सफ़र करना हो या फिर जो भी यात्रीगण जाना चाहते हैं वो इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। तो चलते हैं हम अपने अगले ट्रेन के बारे में, जिसका नाम है सूर्य नगरी एक्सप्रेस। इस ट्रेन का जी हाँ दोस्तों बहुत ही फास्ट ट्रेन है। मैं खुद पर्सनली इस ट्रेन से काफ़ी सफ़र कर चुका हूँ कई बार जो जो है। तो ये जो है अहमदाबाद तक के लिए मैं इस्तेमाल करता हूँ इस ट्रेन का। तो ये ट्रेन बहुत आगे तक जाती है, जी हाँ दोस्तों जोधपुर तक जाती है। तो जो भी यात्री इस रूट पे यानी कि मुंबई से यानी बांद्रा टर्मिनस से जोधपुर जाना चाहते हैं या अहमदाबाद या सूरत या वलसाड़ या वापी, तो इन तमाम रूटों पे जी हाँ दोस्तों ये ट्रेन चलाई जाती है। तो आप इस ट्रेन से जी हाँ दोस्तों अपनी यात्रा कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ट्रेनों में से एक है। ट्रेन का नंबर है zero two four seven nine, up and down दोनों साइड से है, तो आप इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। देख सकते हैं ये ट्रेन आपकी बांद्रा से टर्मिनस है, वो अप थी, ये डाउन चल रही है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो वही ट्रेन है सेम। अब ये बांद्रा से जोधपुर जा रही थी, वो जोधपुर से बांद्रा। तो चलिए चलते हैं अगली ट्रेन के बारे में, जिसका नाम है विजयपुरा हुबली Special. जी हाँ दोस्तों, तो विजयपुरा हुबली Special ट्रेन जो चलाई जाती है वो चलाई जाती है zero seven three three zero के नाम से ये ट्रेन का नंबर है और ये अप एंड डाउन दोनों तरफ से है और ये एक इंटरसिटी एक्सप्रेस है। तो दोस्तों जिनको भी इस रूट पे सफ़र करना हो वो उनके लिए बहुत अच्छी अपडेट है कि आपकी विजयपुरा हुबली Special इंटरसिटी आपकी चालू कर दी जा रही है। तो चलते हैं अगले ट्रेन के बारे में, जिसका नाम है कोणार्क एक्सप्रेस। जी हाँ दोस्तों, इस बारे में मैंने काफ़ी पहले बताया था, लेकिन काफ़ी कमेंट्स के बारे में भी आए, तो मैं आपको इस बार फिर से इसमें नोटिस करा रहा हूँ। कोणार्क एक्सप्रेस आपकी शुरू कर दी गई है already zero two zero one zero one nine. जी हाँ, ये कोणार्क एक्सप्रेस का है ट्रेन नंबर है और ये ट्रेन चलाई जाती है आपकी छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, जिसे हम जी हाँ दोस्तों सी एस टी के नाम से जानते हैं, जो मुंबई से चलती है भुवनेश्वर के लिए। और ये ट्रेन अप एंड डाउन दोनों साइड से है, तो आप भुवनेश्वर से मुंबई आ सकते हैं और मुंबई से भुवनेश्वर जा सकते हैं। अगर इसके बीच में भी अगर आपको कहीं सफ़र करना हो तो भी आप इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। ये ट्रेन आपके लिए बहुत बेहतरीन ट्रेनों में से एक है। अगली ट्रेन आपकी कामायनी एक्सप्रेस। जी हाँ दोस्तों, ये कामायनी एक्सप्रेस है। इस बारे में भी काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था, काफ़ी लोगों को मालूम नहीं है कि इस ट्रेन को जो है चालू कर दिया गया है। पहले से ये ट्रेन चल रही है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली आपको। इस रूट पे और ट्रेनों को चलाया जा रहा है। ये ट्रेन आपकी मुंबई से वाराणसी के बीच चलाई जाती है। लोकमान्य तिलक टर्मिनस जो स्टेशन है उपनगर यहाँ का, तो यहाँ से ट्रेन चलाई जाती है वाराणसी के लिए और वाराणसी से वापस आती है आपकी लोकमान्य तिलक के लिए। अप एंड डाउन दोनों साइड से है, तो जो भी यात्री या प्रवासी मजदूर भाई बहन इस रूट पर सफ़र करना चाहते हैं वो इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। तो चलते हैं अगले ट्रेन के बारे में, जिसका नाम है पाटलिपुत्र चंडीगढ़ एक्सप्रेस। पाटलिपुत्र चंडीगढ़ एक्सप्रेस ये ट्रेन जी हाँ दोस्तों बहुत ही बेहतरीन ट्रेनों में से एक है, काफ़ी लोग इस ट्रेन का इंतजार कर रहे हैं। तो ये ट्रेन भी आपके लिए शुरू कर दी गई है। One three two double five up, one three two five six down, up and down दोनों साइड से है, यानी आप जो है चंडीगढ़ से पाटलिपुत्र जा सकते हैं या पाटलिपुत्र से आप चंडीगढ़ के लिए रवाना हो सकते हैं, या इसके बीच में भी अगर आपको कहीं सफ़र करना तो भी आप इस ट्रेन के माध्यम से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। तो ये ट्रेन आपके लिए काफ़ी अच्छी है। तो चलते हैं अगले ट्रेन के बारे में, जिसका नाम है जनशताब्दी, जो चलाई जाती है आपकी गोंडिया से रायगढ़ के बीच और रायगढ़ से गोंडिया के बीच। तो जो भी यात्री इस रूट पे सफर करना चाहते हो वो इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। नेक्स्ट ट्रेन है आपकी पटना जनशताब्दी स्पेशल, और ये ट्रेन आपकी चलाई जाती है हावड़ा जंक्शन से पटना जंक्शन के लिए। हावड़ा से तो लगातार कमेंट्स हैं क्योंकि काफ़ी लोग अभी वहाँ पे भी फंसे हुए हैं, तो जो भी यात्री हावड़ा से पटना जाना चाहते हो या पटना से हावड़ा के लिए आना चाहते हो तो वो इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। पटना जनशताब्दी एक्सप्रेस ये स्पेशल ट्रेन है जिसका नंबर है zero two zero two three. अगली ट्रेन है आपकी दरभंगा जंक्शन से कोलकाता एक्सप्रेस के लिए। दरभंगा जंक्शन से कोलकाता के लिए और कोलकाता से दरभंगा के बीच ये ट्रेन चलाई जाती है। अप एंड डाउन दोनों साइड से ट्रेन चालू कर दी गई है, तो जो भी यात्री या प्रवासी मजदूर भाई बहन इस रूट पे सफर करना चाहते हो वो इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। ट्रेन का नंबर जी हाँ दोस्तों दिया हुआ है one five two three four, one five two three three. तो चलिए अगली ट्रेन है आपकी जनसाधारण एक्सप्रेस और ये चलाई जाती है आपकी आनंद विहार टर्मिनस से दानापुर के लिए और दानापुर से आनंद विहार टर्मिनस से लिए। ये ट्रेन ऑलरेडी चलाई तो जा ही रही है, लेकिन इसके साथ एक अच्छी खबर ये है कि इसकी जो है रफ्तार नहीं, इसकी ट्रेनों की संख्या में इजाफा किया गया है। जी हाँ दोस्तों, तो आपके लिए बहुत अच्छी अपडेट है कि अगर आपको इस रूट पे टिकट नहीं मिल रहा है तो आप वापस ट्राई कीजिए। जी हाँ दोस्तों, आपको कंफर्म टिकट मिल जाएगा क्योंकि इस रूट पे ट्रेनों की संख्या में इजाफा किया गया है। तो चलते हैं अगले ट्रेन के बारे में, जिसका नाम है अमृतसर नांदेड़ एक्सप्रेस और ये ट्रेन आपकी चलाई जाती है अमृतसर जंक्शन से हजूर साहिब नांदेड़ के लिए। तो अप एंड डाउन दोनों साइड से है ये ट्रेन स्पेशल ट्रेन, जिसका नंबर है zero two seven one six और अमृतसर से आप नांदेड़ जा सकते हैं या नांदेड़ से अमृतसर के लिए इस ट्रेन के माध्यम से अपनी यात्रा कर सकते हैं। तो ये अप एंड डाउन दोनों साइड से है, तो आप जल्द से जल्द इसकी बुकिंग करवा सकते हैं अगर आपको इस रूट पे सफ़र करना हो। अगली ट्रेन है आपकी पुरुषोत्तम एक्सप्रेस।
और ये ट्रेन चलाई जाती है आपकी पुरी से नई दिल्ली के लिए, यानी राजधानी के लिए। जी हाँ दोस्तों, नई दिल्ली से आप पुरी जा सकते हैं और पुरी से नई दिल्ली आ सकते हैं। इसके बीच में भी अगर आपको कहीं पर भी सफ़र करना हो तो भी आप इस रूट के माध्यम से, इस ट्रेन के माध्यम से अपनी यात्रा को बना सकते हैं। तो ये ट्रेन आपके लिए बहुत अच्छी है। पुरुषोत्तम एक्सप्रेस ट्रेन का नंबर है zero two eight zero one. अगली ट्रेन है आपकी मुरादाबाद से बरेली पैसेंजर और ये जी हाँ दोस्तों चलाई जाती है दिल्ली से दिल्ली से अलीपुरद्वार जंक्शन के लिए और इस ट्रेन का नंबर है one five four eight four, one five four eight three. तो अप एंड डाउन दोनों तरफ़ से है तो जो भी यात्री इस पैसेंजर से अपनी यात्रा करना चाहते हो, जी हाँ दोस्तों तो उनके लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है। ये पैसेंजर ट्रेन है तो अगर आपको पैसेंजर में बुकिंग करवाना हो तो भी आप करवा सकते हैं। आपको पंद्रह रुपये ज़्यादा चार्ज लिया जा रहा है क्योंकि पैसेंजर ट्रेनों में जो है आपको सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बैठाया जाएगा, जिसके लिए रेलवे को एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ रहा है जो है स्टाफ के लिए, क्योंकि स्टाफ आपको अच्छे से बैठाएगा। पहले क्या होता था, पैसेंजर ट्रेनों में आप जो है कभी भी चढ़ जाइए, कभी भी उतर सकते थे और जो है बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के थे तो काफ़ी जो है दिक्कत होती थी। दिक्कत इस बात की क्योंकि कोविड नाइन्टीन से पहले तो चल जाता था, कितनी भीड़ इकट्ठा हो, लेकिन अब क्या है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बैठाया जा रहा है, जिसकी वजह से सरकार ने पंद्रह रुपये ज़्यादा जो है चार्ज करने का फैसला किया है। अगली ट्रेन आपकी दिल्ली रोहतक मेमू, ये भी एक पैसेंजर ट्रेन जैसी होती है। जी हाँ, मेमू का मतलब ये होता है कि जिसमें डिब्बे बहुत कम होते हैं, चार पाँच डब्बे होते हैं मोस्टली, कहीं कहीं छः लगा देते हैं, तो उस सिचुएशन के हिसाब से तो ये मेमू ट्रेन है और ये ट्रेन आपकी दिल्ली रोहतक से मेमू के बीच चलाई जाती है। तो जो भी यात्री या प्रवासी मजदूर भाई बहन इस रूट पे सफ़र करना चाहते हो, काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जो काम धंधों के लिए भी इंतज़ार कर रहे हैं लोकल ट्रेनों के, पैसेंजर ट्रेनों के, मेमू ट्रेनों के, तो उनके लिए अच्छी अपडेट है कि आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं दिल्ली से रोहतक के लिए और रोहतक से दिल्ली के लिए यातायात, तो आपके लिए अच्छी अपडेट आ गई कि ये ट्रेन आपकी शुरू कर दी जा रही है। अगली ट्रेन आपकी अजमेर से कोलकाता एक्सप्रेस और ये ट्रेन आपकी चलाई जाती है अजमेर जंक्शन से कोलकाता के बीच और कोलकाता से अजमेर के लिए। और इस रूट के बीच में भी अगर आपको कहीं सफ़र करना हो, काफ़ी लंबी दूरी तय करती है। जी हाँ दोस्तों, जो है देश के दो कोनों को मिलाती है, एक तरफ आप कोलकाता जाएंगे, इस तरफ आप जो है अजमेर आ रहे हैं। तो जो भी यात्री इस रूट पे सफ़र करना चाहते हो तो वो इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छी और बेहतरीन ट्रेनों में से एक है। ट्रेन का नंबर है one nine six zero eight, one nine six zero seven. Up and down दोनों साइड से है, तो जो भी यात्री इस रोड पे जाना चाहते हो या इस ट्रेन के माध्यम से अपनी बुकिंग करवाना चाहते हैं वो इस ट्रेन से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। तो चलते हैं अपने अगली ट्रेन के बारे में, जिसका नाम है ज्ञान गंगा एक्सप्रेस और ये चलाई जाती है आपकी विजयपुरा से सोलापुर जंक्शन के लिए। और ये ट्रेन आपकी सोलापुर से विजयपुर के लिए भी आती है। एक ट्रेन यहाँ से छूटेगी विजयपुरा से सोलापुर के लिए, तो दूसरी ट्रेन विजय सोलापुर से छूटेगी विजयपुर के लिए, यानी दोनों तरफ से एक एक ट्रेन छूटेगी, यानी दो ट्रेन हो गई। जी हाँ दोस्तों, ट्रेन का नंबर है one one zero three two, one one zero three one. Up and down दोनों साइड से है ये ट्रेन, तो जो भी यात्री जाना चाहते हैं वो जल्द से जल्द इसकी बुकिंग करवा सकते हैं इस ट्रेन के माध्यम से। काफ़ी अच्छी ट्रेन है। जी हाँ दोस्तों, नाम भी बहुत अच्छा है, ज्ञान गंगा एक्सप्रेस। खजुराहो कुरुक्षेत्र एक्सप्रेस, इस रूट के बारे में भी काफ़ी कमेंट आए थे, काफ़ी लोगों ने मैसेज किए, और मैं दोस्तों आपको एक बात बता दूं, काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनको मैंने व्हाट्सअप पे भी रिप्लाई दिया है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लोगों ने कहा सर मैं कमेंट्स किया था आपने रीड नहीं कर पाया, तो दोस्तों मैंने रीड किया, बट यह है कि रिप्लाई देने में थोड़ा लेट हो जाता है मुझे, इसलिए क्योंकि काफ़ी लोगों के कमेंट्स होते हैं और आप सबको ऐसा लगता है कि सर मुझे लेट दे रहे हैं। नहीं, रैंडमली मैं सबको चेक करता हूँ, सबको एक एक रिप्लाई देते जाता हूँ। जी हाँ दोस्तों, इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, किसी को इमरजेंसी हो, जी हाँ दोस्तों, तो आप जो है व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। तो मैंने अपना सब कुछ वहाँ पे जो है डिटेल्स में दिया है, तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या फिर वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी। तो खजुराहो कुरुक्षेत्र एक्सप्रेस जो है ये खजुराहो से कुरुक्षेत्र के बीच चलाई जाती है और ये अप एंड डाउन दोनों साइड से है। ट्रेन का नंबर है double one eight four one. तो जो भी यात्री खजुराहो से कुरुक्षेत्र के लिए जी हाँ दोस्तों इंतजार कर रहे थे ट्रेन का, तो उनके लिए अच्छी अपडेट आ रही है कि ये ट्रेन आपके लिए शुरू कर दी जा रही है। तो जो जल्द से जल्द जी हाँ दोस्तों, अगर आपको सफ़र करना हो इस ट्रेन के माध्यम से इस रूट पे, तो आप जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि ट्रेन की टिकट बहुत ही जो है रेयर मिल जाती है, क्योंकि आप सभी को पता है कि ट्रेनों की संख्या कम है और यात्री ज़्यादा हैं, इसलिए जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिएगा अगर आपको यात्रा करना हो तो। अगली ट्रेन है आपकी जनशताब्दी एक्सप्रेस और ये ट्रेन आपकी दादर से जलना के बीच चलाई जाती है। ट्रेन का नंबर है एक सौ बीस इकहत्तर, एक सौ बीस बहत्तर, यानी one two zero seven one, one two zero seven two. Up and down दोनों तरफ से है। जलना से आप दादर यानी मुंबई आ सकते हैं और दादर से आप जलना जा सकते हैं यानी मुंबई से जलना, तो दोनों तरफ से आप जो है यात्रा कर सकते हैं। इसके बीच में भी अगर आपको कहीं यात्रा करना हो, ज़रूरी नहीं है, काफ़ी लोग ऐसे डाउट होता है कि सिर्फ इसी के बीच में ही सफ़र करना हो, तो बीच वाले काफ़ी लोग ऐसे हैं जो नहीं सफ़र कर पाते, क्योंकि काफ़ी लोगों के कमेंट्स आपने मैंने खुद देखा है दोस्तों, तो आप में से काफ़ी लोगों को लगता होगा कि सर आपको क्या पता कि बीच में भी जा ही सकते हैं, लेकिन नहीं, मैं इसलिए इस बात को दोहराता हूँ क्योंकि काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनको नहीं पता है कि शायद ये ट्रेन नहीं रुकती हुई, क्योंकि सिचुएशन ऐसी बनी हुई है देश में लगातार। जी हाँ दोस्तों, तो मैं इसलिए बार बार बताता हूँ कि अगर आपको बीच में भी, अगर रूट के बीच में भी कहीं आपका नंबर है, जैसे कि कोई स्टेशन पे आप उतरना चाहते हैं या फिर जिसका स्टॉपेज हो, तो अभी आप इस ट्रेन के माध्यम से अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। तमाम ट्रेनों के लिए है, सिर्फ इसी ट्रेनों के लिए नहीं। तो दोस्तों लिस्ट अभी बहुत लंबी है, आप देख सकते हैं लिस्ट मेरे पास खत्म नहीं होगी क्योंकि तीन सौ से ज़्यादा ट्रेनें हैं। और मैं चाहता हूं दोस्तों कि अगर मैं इसे बताता जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा समय आपका चला जाएगा। इससे बेहतर यही है कि आप हमें कमेंट कर दीजिए। आप अपनी ट्रेन का नाम भी बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि मुझे इस ट्रेन के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए, ये ट्रेन चल रही है नहीं, या आप हमें रूट के बारे में बताइए, जैसे ये ट्रेन चल रही है दादर से जलना, मुंबई से आपको जोधपुर जाना है या जोधपुर से आपको अहमदाबाद आना है, दिल्ली से आपको लखनऊ जाना है, जैसा आपको जो भी रूट हो, चाहे इंडिया में कहीं पर भी हो, साउथ इंडिया और नॉर्थ इंडिया और नॉर्थ ईस्ट इंडिया हो, तमाम रूटों पे। जी हाँ, आपको सिर्फ रूट के नाम बताना है कि सर मुझे यहाँ से यहाँ तक के लिए आप ट्रेन का सजेस्ट कीजिए, तो मैं आपको बताऊंगा कि आपके रूट पे कौन-कौन सी Special ट्रेन चलाई जा रही है। इंस्टाग्राम की आईडी दी हुई है सरोज डॉट शैलेश पे, आप जाइए वहाँ पे फॉलो करके मुझे मैसेज कीजिए। अगर आपको इमरजेंसी है, कुछ भी है, जैसे आपके मन में जो भी क्वेश्चन है तो आप अभी मुझे पूछ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ मैं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो दोस्तों एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि एक लाइक से हमें काफ़ी हैप्पी खुशी मिलती है कि आपने मेरे काम को पसंद किया। बस इतनी सी बात है। जी हाँ दोस्तों, चैनल पर अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो लाल वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको रेलवे से जुड़ी तमाम खबरें सबसे पहले देखने को मिल जाएंगी। धन्यवाद।